जब सरकार की तरफ से पहल नहीं होगा तो कल की डेट में जो सिक्स JPSC के साथ स्थिति आई थी वो सेवन JPSC के साथ भी आएगा ही आएगा, इनएविटेबल है, इसको आना है। सरकार को चाहिए कि चीज़ों को गंभीरता से ले, सदन के अंदर जो डिस्कशन होता है उसका परिणाम दिखना चाहिए। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बैठकर आपको समझाना चाहूँगा कि किस प्रकार आप कंडक्ट करेंगे एग्ज़ाम, ताकि एग्ज़ाम फेयर तरीके से कंडक्ट हो, विवाद फ्री कंडक्ट हो।
सातवीं JPSC का संशोधित परिणाम जारी करने के बाद छठी JPSC का भी संशोधित परिणाम जारी कर दिया गया और इस परिणाम के जारी होने के बाद करीब 60 वैसे अभ्यर्थी बाहर हो गए जो पास हो चुके थे, जो सेवा में आ चुके थे, जो काम कर चुके थे। दरअसल छठी JPSC का जो मसला है वह रघुवर सरकार में पाँच साल तक चला। विपक्ष और सत्ता पक्ष के भी कई विधायक छठी JPSC के विरोध में विधानसभा के अंदर बाहर बोलते रहे। उन्हीं में से एक गोड्डा से बीजेपी के विधायक अमित मंडल हैं, जो विधानसभा के अंदर भी और विधानसभा के बाहर भी छठी JPSC के खिलाफ बोलते रहे। अमित महतो जी, आप लोग लगातार बोलते रहे। जैसे ही hemant soren की सरकार बनी, रिजल्ट का प्रकाशन कर दिया गया, लोग ज्वाइन कर लिए। अभी हाईकोर्ट के निर्देश के बाद फिर से संशोधित परिणाम जारी किया गया जिसमें साठ लोग करीब बाहर हो गए। क्या मानते हैं कि जो JPSC के अधिकारी हैं उनकी गलती है या सरकार में बैठे लोगों की मानसिकता वैसी?
देखिए, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये
तुमने तैयारी कहाँ से की?
NIBM से।
मैं NIBM को बधाई देता हूँ।
आप जो सपना देख रहे हैं उस सपने को हम दोनों मिलकर पूरा करेंगे।
NIBM।
जो JPSC है ये एग्ज़ाम कंडक्ट करने में विफल रहा है। इनको टेक्निकलिटीज़ नो how पता नहीं है कि किस प्रकार एक एग्ज़ाम कंडक्ट होता है ठीक तरीके से विवाद फ्री। इसलिए हमेशा JPSC का बात आता है तो वहाँ विवाद हो जाता है। मैं सदन के अंदर बार बार इस चीख इस चीज़ को चीख चिल्लाकर बोलता रहा कि अगर आप एक वर्ड अगर बदल देंगे तो उससे पूरा एग्ज़ाम का स्वरूप बदल जाएगा। आपने क्या किया, हमारी सरकार ने नियमावली निकाली जिसमें कहा था कि हम लोग पास इन ईच पेपर रखेंगे। सरकार ने क्या कर दिया, वर्तमान सरकार ने पास इन ईच पेपर को हटा के एवरेज कर दिया। जब आपने एवरेज कर दिया तो आपको ये समझ में नहीं आया कि मान लीजिए पांच पेपर है मेंस का, उसमें से एक पेपर कोई फेल कर जाता है और बाकी चार पेपर में ज़्यादा स्कोर कर सकता है, कर जाता है, तो कहीं ना कहीं एवरेज ला के वो पास घोषित कर दिया जाता है। इसी पे कोर्ट ने भी टिप्पणी की, आखिर कि क्या कारण है कि मेन सब्जेक्ट में विद्यार्थी फेल होकर JPSC का एग्ज़ाम पास कर रहा है, जिसके कारण स्टे लगा है। सुप्रीम कोर्ट में गया है मामला, सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको कहा है कि नहीं गलती है इस चीज़ को लेकर। सेवन JPSC में भी यही चीज़ है। विधानसभा के अंदर मैंने इस चीज़ को रखा, आलमगीर आलम जी ने आश्वासन दिया कि हम जिसको दिखवा लेंगे, लेकिन आज तक इस चीज़ में कहीं कोई सरकार की तरफ से पहल नहीं हुआ। जब सरकार की तरफ से पहल नहीं होगा तो कल की डेट में जो सिक्स JPSC के साथ स्थिति आई थी वो सेवन JPSC के साथ भी आएगा ही आएगा, इनएविटेबल है, इसको आना है। सरकार को चाहिए कि चीज़ों को गंभीरता से ले, सदन के अंदर जो डिस्कशन होता है उसका परिणाम दिखना चाहिए। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बैठकर आपको समझाना चाहूँगा कि किस प्रकार आप कंडक्ट करेंगे एग्ज़ाम, ताकि एग्ज़ाम फेयर तरीके से कंडक्ट हो, विवाद फ्री कंडक्ट हो। उसमें कई ऐसे चीज़ें हैं जिसको सरकार का अवलोकन करना चाहिए। उसमें से एक चीज़ ऐसा मैंने कहा कि पास इन ईच पेपर को हटा जो कि आपने एवरेज कर दिया है वो त्रुटिपूर्ण है। उसके बाद फिर सेवन्थ में विवाद होगा, उस समय फिर आप मीडिया वाले आएंगे और कहेंगे कि भविष्य, युवाओं का भविष्य अधर्म है, आप लोगों ने इसके लिए क्या किया। उस समय भी यही बात कहूँगा कि अगर ये चीज़ विधानसभा के अंदर ठीक हो जाती तो आज ये दिन देखना नहीं पड़ता। तो मैं जो दूर देख रहा हूँ, फ्यूचर में देख रहा हूँ, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सेवन JPSC के साथ भी वही हर्ष होगा जो सिक्स JPSC के साथ हुआ।
अच्छा, ये हाईकोर्ट ने यह भी कहा था कि जो अधिकारी दोषी हैं उन पर भी कार्रवाई हो, लेकिन ऐसा तो दिख
देखिए, JPSC तो एक परिवार की संस्था बन के रह गई है। इतना बड़ा बड़ा काम हो गया, ओएमआर शीट गायब हो गया, ओएमआर को गलत तरीके से इवैल्यूएशन हुआ, फिर संशोधित रिजल्ट आया और सब चीज़ को आपने कह दिया महज संयोग है। तो ये संयोग तो नहीं था, ये प्रयोग था, जैसा JPSC के अभ्यर्थी भी बोल रहे थे जो आंदोलन कर रहे थे। लेकिन बावजूद इसके सरकार आज की डेट में JPSC को गलत नहीं मान रही। इसका मतलब ये है कहीं ना कहीं आपका कोई इंटरेस्ट होगा और आपका इंटरेस्ट की पूर्ति जब तक हो रही है, जब जब आपकी इंटरेस्ट की पूर्ति हो रही है तब तक आप JPSC के खिलाफ एक कदम भी नहीं उठा रहे हैं। जिस दिन ये इंटरेस्ट की पूर्ति बंद हो जाएगी आप तुरंत कहेंगे कि नहीं JPSC एक भ्रष्ट संस्था है, इसको निलंबित किया जाता है। तो सरकार को चाहिए कि इन सब चीज़ से ऊपर उठ के राज्य की हित में, युवाओं के हित में, भविष्य में कुछ कठोर कदम उठाए, भले ही उनसे उनका स्वार्थ सिद्ध ना होता हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सरकार ये सब करने में सक्षम नहीं है, क्योंकि सरकार के मंत्री हो या खुद सरकार हो, भ्रष्टाचार में लिप्त है और इसको रोकने के लिए सरकार कोई कारगर कदम नहीं उठा रही है।
अमित मंडल, क्या फिर से विधानसभा के अंदर ये सवाल उठा?
ये मेरा फिर से था, मैंने तो इस बार भी ध्यान आकर्षण डाला, उसको रिजेक्ट कर दिया गया कतिपय कारणों से, पता नहीं मुझे क्यों रिजेक्ट किया गया, लेकिन मैं तो जान रहा हूँ कि मैं तो देख रहा हूँ ये दिक्कत है, मैं तो देख रहा हूँ ये गलती है और फ्यूचर में फिर ये कोर्ट जाएगा मसला, मैं तो ये जान रहा हूँ, इनएविटेबल है। आपके ही चैनल में मैंने कहा था कि दो साल तक सरकार नियुक्ति करने के पोजीशन में नहीं है, भले ही सरकार ने नियुक्ति वर्ष घोषित कर दिया है, एक साल पूरा हो गया, अभी तक से तो कुछ हुआ नहीं है। और मैं आपको बता दूँ, जब तक आप नियमावली को ठीक नहीं करेंगे, जब तक आप स्थानीयता घोषित नहीं करेंगे, तब तक कोई भी नियुक्ति आप नहीं कर पाएंगे। सिर्फ जुमलेबाजी करेंगे, ना JSSC के थ्रू ना JPSC के थ्रू आप एक भी नियुक्ति प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाएंगे, बिना कोर्ट जाए नहीं कर पाएंगे। और अगर ऐसा होगा तो फिर वही बात होगी, एक तरफ युवा एग्जाम देगा और उसके बाद फिर वो कोर्ट के चक्कर लगाएगा, कोर्ट का आदेश आएगा, फिर उसको नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगी। इसी सब चीज़ के चक्कर में पाँच साल पूरा हो जाएगा, फिर बोलेगी सरकार तो अब तो चुनाव आ गया है, अगले टर्म में देखेंगे।
तो सरकार भी चाहती है कि युवाओं को ऐसे ओझरा के रखा।
देखिए, सरकार इसलिए ये चाह रही क्योंकि सरकार को पता है कि दो लाख सरकारी नौकरी प्रतिवर्ष वो नहीं दे पाएगी, पाँच लाख सरकारी नौकरी सरकार के पास उतनी वैकेंसी नहीं है। सरकार ये नहीं कह सकती है कि हम लो, हम लोगों ने JPSC को अच्छे से कंडक्ट कराया, JSSC को अच्छे JSSC को अच्छे से कंडक्ट कराया। सरकार ये नहीं कह सकती है आज की डेट में कि हमने स्थानीयता लागू कर दिया, नियमावली ठीक कर दिया। जब आपने कोई काम किया ही नहीं तो सरकार के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, युवाओं को बेरोजगारों को गोल गोल घुमा के, गोल गोल घुमा के पूरे प्रदेश को उलझा के रखना, समय काटना, और जब समय बीत जाएगा तो फिर सरकार बोलेगी अब तो चुनाव का वक्त है, अब हमें चुनाव लड़ने दो।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.